Hello guys, welcome to Food Fun and Facts with Varsha in Hindi. आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थान की Mava Bati, बेसिकली मावा स्टफ्ड बाटी। बहुत टेस्टी होती है ऑफ कोर्स, क्योंकि मावा होता है अंदर तो और रिच हो जाती है बाटी। ऑफ कोर्स ऑलरेडी रिच होती है, बहुत सारा घी होता है, पर ये इसमें मावा होता है। ये एक स्वीट डिश है, इसे ये कोई स्पाइसी नहीं है, इसे हम एज ए डेजर्ट खाते हैं और डेजर्ट सर्व करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैंने क्या क्या लिया है। इसके लिए मैंने लिया है एक लीटर दूध, वो भी फुल फैट, काफ़ी सारा मलाई वाला, एक्स्ट्रा मलाई वाला एक्चुअली ये। इसके अलावा इलायची के दा कुछ इलायची लगेगी, कुछ नट्स लगेंगे। यहाँ पे दो बड़े चम्मच सूजी लिए है जिससे बा, बाटी क्रिस्प बनती है। आ, एकदम थोड़ा सा बेकिंग सोडा लिया है, आटा एक कटोरी, जितना आटा है उसका आधा ऑलमोस्ट घी लिया है और लगभग उतना ही मैंने शक्कर का चूरा लिया है। तो सिंस ये Mava Bati है तो सबसे पहले तो मावा बनाना पड़ेगा, तो मैं ये दूध को उबालने के लिए रख देती हूँ। अब जिस बर्तन में दूध था उसी में मैं ये आटा गूंद लेती हूँ। इसमें मैं आटा डाल रही हूँ, सूजी इसमें डालेंगे, ये बेकिंग सोडा, सूखा ही पहले मिक्स कर लेती हूँ। फिर मैं इसमें डालूंगी ये जो घी है, इसके पाँच छः बड़े चम्मच भर के घी डाल देंगे। और ये जो शक्कर है इसको भी हम थोड़ा सा दो तीन चम्मच इसमें डाल देंगे। बाकी हम मावे में डालेंगे। ये ऊपर की लेयर अगर ज़्यादा मीठी नहीं हुई तो भी चलता है, अंदर मावा मीठा मीठा होता है, तो ये काफ़ी होगी। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम अच्छे से मस लेंगे ताकि घी अच्छे से अंदर तक चला जाए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा हल्का गुनगुना पानी डाल के इसे बाटी जैसी कंसिस्टेंसी का गूंद लेंगे। बाटी का आटा थोड़ा सा कड़क होता है, ज़्यादा नहीं, रोटी से हल्का सा कड़क होता है, तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगी। ये आटा हमारा रेडी है, इसे हम साइड में रख लेंगे। दूध हमने उबालने के लिए रख दिया था, ये अच्छे से मीडियम आंच पर इसे उबलने देंगे, जब तक उबलने देंगे जब तक कि पूरा इसका पानी ना उड़ जाए और ये पूरा मावा ना बन जाए।
दूध उबल उबल के देखिए रबड़ी बन गई है इसकी खुरचन वाली, क्योंकि इसे साइडों से खुरचा है तो ब्राउन ब्राउन खुरचन निकल आई है। तो ये अभी अभी भी रेडी नहीं हुआ है, पर ये ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसके बाद गैस को ज़्यादा तेज नहीं रखेंगे क्योंकि जल सकता है। इसे और पकाएंगे, ये पूरा सूखा हो जाना चाहिए, मावा बन जाना चाहिए। मावा हमारा रेडी होने लगा है, ऑलमोस्ट रेडी है, थोड़ा सा और गीला है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट। अब इसे क्या करेंगे हम, ये जो पूरा चिपका हुआ है ना, ये एक साइड एक गोला बना लेंगे। अभी तक इसे फैला रहे थे ताकि इसका मॉइस्चर जल्दी से जाए, पर अब हम इसे एक साइड गोला बना लेंगे। गैस बंद कर देंगे। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और कड़क होता है तो मैं इसे ठंडा होने दे दूंगी। ये देखिए मावा कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी का बढ़िया सा बन गया है। पर इस टाइम पे मैं ये इलायची और शक्कर के साथ मैंने इलायची को पीसा था तो वो डाल रही हूँ। थोड़ी सी शक्कर और डालेंगे, इसे अच्छे से मीठा करेंगे। हमने आटे में शक्कर थोड़ी कम डाली थी, तो ये हमारा अच्छे से मीठा होना चाहिए। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर शक्कर पानी छोड़ती है तो थोड़ा सा गैस ऑन करके और थोड़ा चला लें ताकि वो मॉइस्चर भी निकल जाए। शक्कर डालने के बाद शक्कर थोड़ी सी हीट से मेल्ट हो जाती है, तो इसको हम थोड़ा सा पका लेंगे ताकि ये अच्छे से मिठाई जैसी कंसिस्टेंसी हो जाए इसकी। देखिए हमारा कलाकंद जैसा मावा बनके रेडी हो गया है, एकदम बढ़िया। इसमें मैं ये डाल रही हूँ नट्स, पिस्ते, काजू, आपके पास जो भी हो, आप चाहें तो किशमिश भी डाल सकते हैं। इसके अलावा इसमें जाता है आ, गुलाब की पंखुड़ियाँ। अगर आपके पास वो ना हो, जैसे मेरे पास नहीं है, तो मैं रोज़ के एसेंस की दो तीन बूंदें डाल दूंगी। इससे क्या बढ़िया सा मावे का खुशबू आती है इसमें। अब इसे मिक्स कर लेते हैं और फिर बनाना शुरू करते हैं बाटियाँ। अब ये जो मावा हमने बनाया है ये ऐसा कंसिस्टेंसी का हो जाना चाहिए कि इसके ऐसे रफ लड्डू बन सकें, क्योंकि इसे हमें स्टफ करना है बाटी में। तो मैं ठंडा हो गया है, सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको ऐसे ऐसे करके इसके हम लड्डू बना रहे हैं। हमारे मावा के लड्डू बनके रेडी हैं। अब हम ऐसे आटे के छोटे छोटे ऐसे लोइयां बना लेंगे, हाथ से ही करके दबाएंगे। जिस तरह से कचौरी की फिलिंग की जाती है सेम वे इसको इसे अंगूठों की सहायता से इस तरह से दबा दबा के फ्लैट करेंगे और यूनिफॉर्म करेंगे। ऐसे नहीं कि एक साइड बहुत मोटा रह गया, एक साइड पतला रह गया, यूनिफॉर्म करेंगे।
और देखिए इसे कटोरी जैसा हमें इसे बनाना है। फोल्ड करते जाएंगे और दबाते जाएंगे। और ये देखिए, ये मैं एक मावा का गोला ले रही हूँ और ये इसमें हम
So this is Ninja Hello, right? Yeah. Ninja Hello.
और ये हम इसमें इस तरह से भर के इस तरह से ये बना के रेडी कर लेंगे। सारी बाटियाँ इस तरह से रेडी कर लूँगी मैं। बाटियाँ हमारी रेडी हैं। हम अवन में बना रहे हैं, तो अवन के लिए इसे एक सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड पे रखना होता है, जो कि होता है इक्वल टू तीन सौ पचास फ़ारेनहाइट। तो मैंने यहाँ पे तीन सौ पचास फ़ारेनहाइट पे सेट कर दिया है और ये मैं
Papa, turn on the T V.
बाटियाँ इसमें डाल
Papa, turn on.
दूँ, पहनती हूँ। इसे हम रख देंगे तीस मिनट तक। बीच बीच में आपको चेक करेंगे। तीस मिनट तक इस टेम्परेचर पे अवन पे इसे पकाएंगे। आप चाहे तो इसे कुकर में भी बना सकते हैं। कुकर की बाटी की रेसिपी मैंने शेयर की है, मसाला बाटी की रेसिपी आप वो फॉलो कर सकते हैं, एकदम वैसे ही बनानी है। तो चलिए अब इसे बनने देते हैं। Mava Bati गर्मा गर्म बनके रेडी है। आप देख सकते हैं अंदर मावा कैसे फट गया है ये बाटी और मावा निकल के आया है। और देखिए हल्का सा हाथ से दबाने से ही कैसे ये ये देखिए कितनी मस्त बनी है ये, बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। ऑफ कोर्स अभी तक मैंने इसमें घी नहीं डाला है, तो गरम गरम ही इस पर घी डालना होता है ताकि ये घी एकदम सोख ले। तो मैं इस पर ऐसे ऊपर से घी डालती हूँ ताकि अच्छे से अंदर तक घी सोख ले। ये बाटी ऐसे ही खाई जाती है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए बहुत ऊपर से क्रिस्प, हल्की सी मीठी, अंदर मावा काफ़ी मीठा। तो ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं आपको मिलती हूँ अगले एपिसोड में। Bye bye.